मैं doctor Yuvraj Kumar, chairman department of orthopedics, joint replacement, Accord super speciality hospital, greater Faridabad, Delhi NCR. मैं आज बात करने जा रहा हूँ Hip Replacement के बारे में। Hip Replacement क्या होता है, उसी को बोलते हैं हिप आर्थ्रोप्लास्टी, जहाँ जॉइंट्स को बदलने की बात की जाती है। कब करते हैं, कैसे करते हैं, क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, वो सब बताऊंगा मैं। सो Hip Replacement का मतलब होता है कुल्हा, कुल्हे को बदलना। कब करते हैं, बहुत कॉमन रीजंस होते हैं, एज के हिसाब से भी डिसाइड होता है। आमतौर पर ब्लड सप्लाई कम हो जाती है, एवीएन बोलते हैं, एवेस्कुलर नेक्रोसिस, या फ्रैक्चर के केसेस होते हैं, या आर्थराइटिस हो जाती है, वैसी स्थिति में करते हैं। सो, इसमें करते क्या है, कुल्हा खराब हो गया है, मतलब सॉकेट और बॉल दोनों को बदलते हैं। अगर सिर्फ हम बॉल बदलते हैं उसको बोलते हैं हेमी आर्थ्रोप्लास्टी, और अगर सॉकेट भी बदलते हैं उसको बोलते हैं टोटल हिप आर्थ्रोप्लास्टी। अब ये टोटल हिप आर्थ्रोप्लास्टी जैसे आप देख रहे हैं, ये हमारा मॉडल है। तो अगर हम ये देखें, ये हमारा बॉल है, ये सॉकेट अंदर जाता है ये, और ये हमारा ये सॉकेट है, ये हमारा सॉकेट है जो कि यहाँ एस्टाबुलम में लगता है, और ये हमारा हिप है, ये हिप है जो यहाँ आके ऐसे फिट होता है। तो ये हुआ हमारा, ये है Hip joint replacement. जब सॉकेट और बॉल दोनों को बदलते हैं तो टोटल Hip Replacement होता है। जो क्वालिटी की बात करते हैं, क्या-क्या होता है इसमें, सीमेंटेड होता है, अनसीमेंटेड होता है, मेटल ऑन पॉली बियरिंग होता है, सेरामिक ऑन पॉली होता है, सेरामिक ऑन सेरामिक होता है। सो, अगर बात करें कि सबसे अच्छा कौन सा है, ये तो केस वाइज डिपेंड करता है, एज वाइज डिपेंड करता है, बट नॉर्मल कोर्स में देखा गया है ceramic on poly is reasonably best, और क्वालिटी यूजुअली हम लोग इंपोर्टेड यूज़ करते हैं और, अ, अनसीमेंटेड प्रेफरेबली करते हैं, जहाँ कहा जाता है कि उनकी लॉन्गेविटी थोड़ी बेटर होती है, और अगर बोन बहुत ऑस्टियोपोरोटिक है तो वैसी स्थिति में हम लोग सीमेंटेड यूज करते हैं। सो Hip Replacement अनसीमेंटेड हुआ, सीमेंटेड हुआ, डिफरेंट टाइप की बियरिंग हुई, मेटल ऑन पॉली हुआ, सेरामिक ऑन पॉली हुआ, सेरामिक ऑन सेरामिक हुआ। बेस्ट अगर देखा जाए तो ceramic on poly is the best bearing uncemented.
Recovery rate, patient को हॉस्पिटल में तीन से चार दिन रखते हैं और पूरी तरह से ठीक होने में लगभग महीना लगता है और पेशेंट महीने डेढ़ महीने में अपनी नॉर्मल एक्टिविटी में आ जाता है। सो, इसके रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे हैं। फिजियोथेरापी लगभग पंद्रह दिन कराते हैं। सक्सेस रेट इसका लगभग 98-99 परसेंट है। ये तो है हमारा hip replacement और हिप आर्थ्रोप्लास्टी के बारे में। Thank you.